हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी shweta ma'am. बच्चों, ये हमारे क्लास सिक्स्थ की साइंस की बुक है और इसमें चैप्टर सेकंड हमारा चल रहा है, जिसमें हमने सारी चीज़ें MCQ, true false, filling the blanks, name the following, very short answer और शॉर्ट टाइप आंसर ये कर लिया था। इसमें हमारा एक क्वेश्चन रह गया था, सेकंड क्वेश्चन। उसके बाद लॉन्ग में हमने क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू ये कर लिया है, ठीक है। तो बच्चों आज हमको क्या करना है इसमें, आज हम करेंगे question number three, question number four और क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। तो चलिए देखिए स्टार्ट करते हैं। Question number three, question number three क्या कह रहा है? Classify the food into their groups and give their importance. मतलब जो फूड मटेरियल होता है उनको क्लासीफाई करना है, यानी कि उनको डिवाइड करना है, ठीक है, एंड गिव देयर इम्पोर्टेंस, और इनका क्या महत्व है, यानी कि हम इनका इस्तेमाल कैसे करते हैं उसके बारे में हमको बताना है। ओके, तो यहाँ से आप क्वेश्चन को राइट डाउन कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री आप लिख लीजिए, फिर चलते हैं आंसर की तरफ। ओके बच्चों, तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। बच्चों आंसर के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्वेश्चन में से हेडिंग डालेंगे। क्वेश्चन में क्या दिया था, क्लासीफाई द फूड, है ना, तो आप हेडिंग डालना क्लासिफिकेशन ऑफ फूड। ओके, ये आप हेडिंग डाल लेना क्वेश्चन से। अब उसके बाद हम लिखेंगे क्लासिफिकेशन करके, हमको ये चार्ट बनाना है। चार्ट में हमारे तीन कॉलम बनेंगे। फर्स्ट कॉलम होगा ये हमारा, है ना, फूड ग्रुप्स, ओके, कैटेगरी और फूड ग्रुप्स, है ना, खाने के ग्रुप्स क्या क्या हैं। तो फर्स्ट कॉलम बनेगा। सेकंड कॉलम हमारा क्या बनेगा, कंपोनेंट्स, और थर्ड कॉलम हमारा बनेगा फंक्शंस, यानी कि उसका इम्पोर्टेंस, है ना, महत्व क्या है या उसका फंक्शन क्या है, एक ही बात हुआ, ठीक है ना। उसका महत्व बताइए, महत्व तभी है जब उसका ये ये काम है, इसका वर्क है। ओके, तो हम इसमें पहला हेडिंग, पहला हम लिखेंगे number one, energy giving food. खाने को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, एक तो एनर्जी गिविंग फूड होता है, दूसरा बॉडी बिल्डिंग फूड होता है और तीसरा होता है प्रोटेक्टिव फूड, अभी देखेंगे। ओके, तो फर्स्ट हमने हेडिंग डाला एनर्जी गिविंग फूड। अब एनर्जी गिविंग फूड जो ऐसे खाने में कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स हैं, कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं जो हमको एनर्जी देते हैं, तो उसमें हमारा फर्स्ट हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट जो हम भोजन में लेते हैं वो हमको एनर्जी देने का काम करता है। और दूसरा हो जाएगा फैट्स। फैट्स भी हमको एनर्जी देता है और कार्बोहाइड्रेट के कंपेरिजन में फैट्स हमको ज़्यादा एनर्जी देता है, लेकिन कार्बोहाइड्रेट हमको इमीडिएट एनर्जी देता है, अगर तुरंत चाहिए ना तुरंत एनर्जी मिलती है। और फैट्स को डाइजेस्ट करने में टाइम लगता है, तो हमको ज़्यादा एनर्जी तो मिलती है, लेकिन इसको डाइजेस्ट करने में भी ज़्यादा एनर्जी खर्च होती है और टाइम भी ज़्यादा लगता है, उसके बाद हमको अधिक अमाउंट में एनर्जी मिलती है। ओके, अब इसका इंपॉर्टेंस, कार्बोहाइड्रेट का इंपॉर्टेंस क्या है? Provide energy to the body, हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करना। फैट्स का देखेंगे तो हाई एनर्जी सोर्सेज है ना, अगर आपको ज़्यादा एनर्जी चाहिए तो हाई एनर्जी सोर्सेज ये होता है। गिव टेस्ट एंड फ्लेवर, ये खाने को टेस्ट और फ्लेवर देता है। ओके, उसके बाद एनर्जी रिजर्व, कुछ एनर्जी को स्टोर करके रिजर्व करके फैट्स के फॉर्म में रखा जाता है और ये जो है हमारे ऑर्गन्स को भी प्रोटेक्ट करने का काम करता है। ठीक है बच्चों, और हमको फैट्स किस चीज़ से मिलता है? जब हम बटर खाते हैं, घी खाते हैं, वेजिटेबल्स ऑयल खाते हैं तो हमको फैट्स मिलता है। कार्बोहाइड्रेट आपको कैसे मिलेगा? आप शुगर केन है ना, यानी कि गन्ना या राइस, पटेटो, ये सब चीज़ों से हमको मिलता है कार्बोहाइड्रेट। तो हमारा नंबर वन फर्स्ट हो गया हमारा ये, यहाँ से यहाँ तक। सेकंड हम लिखेंगे बच्चों ये, सेकंड हो जाएगा हमारा, देखिए हमारा ये सेकंड कॉलम और ये हमारा थर्ड कॉलम। सेकंड कॉलम है बॉडी बिल्डिंग फूड, ठीक है, ये हमारा सेकंड ग्रुप है फूड का, बॉडी बिल्डिंग फूड। ऐसा फूड जो कि हमारी बॉडी को बिल्ड करता है, यानी कि बनाता है, जो हमारे टिश्यूज बनते हैं, ठीक है, हम छोटे से बड़े होते हैं, यानी कि बॉडी में सेल्स बन रहे हैं, ठीक है ना, सेल डिवीजन हो रहा है, ज़्यादा सेल्स बन रहे हैं, हमारी बॉडी धीरे धीरे बड़ी हो रही है, यानी कि बिल्ड हो रही है, बन रही है, तो कौन बनाता है? प्रोटीन। ठीक है, तो बॉडी बिल्डिंग में आता है प्रोटीन, एनर्जी गिविंग में आता है कार्बोहाइड्रेट और फैट, और बॉडी बिल्डिंग में आता है प्रोटीन। ठीक है, अब प्रोटीन का काम स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स, ये स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स है, यानी कि हमारी बॉडी का स्ट्रक्चर बनाता है। And body building, body building material for growth, हमारी लंबाई जब बढ़ती है ना तो ये, ये इसकी वजह से ही, प्रोटीन की वजह से बिल्ड करता है, ये डाइजेशन में भी हेल्प करता है और प्रोटेक्शन का काम भी करता है। ठीक है, तो ये हो गया बॉडी बिल्डिंग, सेकेंड ग्रुप हो गया। हमको अगर प्रोटीन चाहिए तो कहाँ से मिलेगा? यदि हम मीट खाते हैं, एग खाते हैं, मिल्क है, चीज़ है, पल्सेज है, दाल, दाल जरूर खाना चाहिए और दूध है ना, ये तो जरूर में रखना चाहिए, मतलब डेली के इसेंशियल, इससे हमको प्रोटीन मिलता है। ओके बच्चों, अब हमारा थर्ड कैटेगरी क्या है? थर्ड कैटेगरी है हमारा, देखिए बच्चों, थर्ड कैटेगरी है हमारा इसेंशियल फूड और प्रोटेक्टिव फूड। मतलब ये थर्ड आता है हमारा प्रोटेक्टिव फूड। प्रोटेक्टिव फूड में क्या क्या आते हैं? विटामिन्स, जो हमको खाने से विटामिन्स मिलता है, मिनरल्स मिलता है, वाटर और रफेज, ये प्रोटेक्टिव फूड में आते हैं। ठीक है, ये क्या करता है? विटामिन्स की वजह से क्या होता है? ग्रोथ में हेल्प करता है। ठीक है, हेल्थ हमारी अच्छी रहती है और साथ में सबसे ज़रूरी बात कि हमको डिजीज से बचाता है। हम दिन भर रहते हैं, किस किस इन्वायरमेंट में रहते हैं, कौन कौन से वायरस हमारी बॉडी में अटैक करते हैं, तो उन सारी चीज़ों से विटामिन्स क्या करता है, हमको बीमारियों से, डिजीज से बचाता है। ओके, मिनरल्स, मिनरल्स क्या करता है? ये हमारा nutritional balance and generate maintenance, हमारी बॉडी में पूरा मेंटेनेंस ये करता है। वाटर की वजह से तो आप जानते ही हैं सेवेंटी एट परसेंट जो है हमारी बॉडी वो वाटर से बनी हुई है, ठीक है, हमारे ब्लड में वाटर है, तो इसलिए वहाँ पर वाटर की आवश्यकता होती है। ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज दिया हुआ है, ठीक है ना, इसमें ये हेल्प करता है। रफेज मैंने आपको बताया था कि रफेज क्या करता है, रफेज की वजह से फूड मटेरियल के डाइजेशन में हेल्प मिलता है। ये वैसे कुछ काम नहीं करता है, ऐसा नहीं कि आपको एनर्जी दे रहा है कुछ ऐसा, लेकिन इसकी वजह से डाइजेशन अच्छा होगा, प्रॉपर होगा, यानी कि ये खाने में ये से में ये सारे न्यूट्रिएंट्स आपको परफेक्ट अमाउंट में ढंग से मिल जाएं, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है रफेज। अगर रफेज है तो अच्छी तरीके से हमको, हाँ, डाइजेशन हमारा बहुत प्रॉपर होगा और ये सारी चीज़ें हमको खाने में से मिल जाएंगी, कुछ भी वेस्टेज नहीं होगा, ठीक है। रफेज आपको चाहिए तो फ्रूट्स वगैरह जैसे हम खाते हैं, ठीक है, और गेहूं खाते हैं, गेहूं का आटा जैसे, तो गेहूं के ऊपर क्या होता है, जो छिलका होता है ना उसका, उसमें रफेज होता है, वेजिटेबल्स है, ठीक है, ये सारी चीज़ें होती हैं रफेज। तो ये हमारा फूड मटेरियल ये हो गया बच्चों, ठीक है। तो दिया था कि सारे कंपोनेंट को, फूड को कैटेगरी में डिवाइड करिए, तो हमने उसको थ्री कैटेगरी में डिवाइड किया। अब आप यहाँ से लिखना शुरू करेंगे बच्चों, ऊपर हेडिंग आप क्वेश्चन से ही डालना, क्लासिफिकेशन ऑफ फूड, ओके। अब आप वीडियो को पॉज कर लीजिए, रोक लीजिए और इसको राइट डाउन कर लीजिए। ओके बच्चों, आगे यहाँ भी इसको भी आप वीडियो को पॉज करके रोक करके आगे ये थर्ड वाला भी लिख लीजिए। ओके बच्चों, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है बच्चों, how does lack of carbohydrates and protein cause disease. How does lack, lack of carbohydrate मतलब कार्बोहाइड्रेट की कमी से, प्रोटीन की कमी से किस तरीके से बीमारी होती है। कमी को हम डिफिशियंसी भी बोलते हैं, ठीक है। तो इनकी अनुपस्थिति से कैसे बीमारी होती है इसके बारे में आपको थोड़ा बताना है, ओके। तो चलिए हम आंसर की तरफ चलते हैं। आंसर के लिए बच्चों हेडिंग डालेंगे हम यहाँ से, हम लिखेंगे number one, deficiency of carbohydrates, यानी कि कार्बोहाइड्रेट की कमी से रोग कैसे होते हैं वो बताया जा रहा है। तो पहले कह रहा है carbohydrates are the main sources of energy in the food. हमारे खाने में जो एनर्जी का मेन सोर्स होता है वो होता है carbohydrates. Lack of carbohydrates in diet, अगर हमारे खाने में इसकी अनुपस्थिति हो जाती है तो result in lack of energy and stamina, मतलब अगर ये हमको एनर्जी देता है, ठीक है, तो ये नहीं रहेगा तो क्या होगा, हमको एनर्जी नहीं मिलेगी, यानी कि हमारी स्टेमिना क्या हो जाएगी, वो कम हो जाएगी। स्टेमिना का मतलब आप समझ लीजिए ताकत, सामर्थ्य, है ना। जैसे हम किसी काम को अगर, अ, मतलब हम कंटिन्यू किसी काम को हम, अ, कर सकते हैं, अगर चार घंटे तक हम ड्यूटी कर सकते हैं और कार्बोहाइड्रेट नहीं मिलता है तो हमारी स्टेमिना कम होकर के एक घंटे पे आ जाएगी, एक घंटे में ही हम थक जाएँगे। तो कार्बोहाइड्रेट एनर्जी देता है। अब कार्बोहाइड्रेट अगर हमको नहीं मिलता है तो क्या हो जाएगी, स्टेमिना और एनर्जी की कमी हो जाएगी, ठीक है। तो हम हेडिंग डालकर बच्चों यहाँ से यहाँ तक पहले लिखेंगे, आप पहले इसको लिख लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं। ओके बच्चों, चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट बच्चों हम हेडिंग डालेंगे डिफिशियंसी ऑफ कार्बोहाइड्रेट दिया था और क्या दिया था, किसकी डिफिशियंसी, एक तो कार्बोहाइड्रेट, दूसरा प्रोटीन, ठीक है ना, प्रोटीन के बारे में पूछ रहा था तो हम थर्ड वाला हेडिंग डालेंगे अब, ठीक है, डिफिशियंसी ऑफ प्रोटीन। यदि प्रोटीन की कमी हो गई तो ये किस तरीके से बीमारी होती है। देखिए, growing children need more protein in, in their diet. जो बढ़ते हुए बच्चे होते हैं उनको ज़्यादा प्रोटीन चाहिए। क्यों चाहिए ज़्यादा प्रोटीन? क्योंकि अभी आपने पढ़ा कि प्रोटीन क्या होता है, बॉडी बिल्डिंग होता है, यानी कि उसकी वजह से ही ग्रोथ होगा, उसकी वजह से ही स्किन बनेगी, मसल्स बनेंगे। ओके, तो ग्रोथ के लिए तो प्रोटीन चाहिए। अब lack of protein in the diet causes improper growth. अब जाहिर सी बात है कि जिस चीज़ से बिल्ड हो रहा है बॉडी, बॉडी बन रही है, अगर वो उस चीज़ की कमी हो जाएगी तो बॉडी इम्प्रॉपर ग्रोथ होगा, अच्छी तरीके से ग्रोथ नहीं हो पाएगी। शॉर्ट हाइट, हाइट शॉर्ट रहेगी and poor muscles develop in the children, और बच्चों में मसल्स जो होंगे वो अच्छी तरीके से डेवलप नहीं होंगे। ठीक है बच्चों, deficiency of proteins lead to a disease called kwashiorkor. Kwashiorkor एक बीमारी है, जैसा कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है, इस तरीके का डिजीज। क्वाशरकोर एक बीमारी है जो किसकी वजह से होता है, डिफिशियंसी ऑफ प्रोटीन, प्रोटीन की कमी की वजह से होता है। ओके बच्चों, तो हम अब लिखेंगे, हमको दो पूछा था कि प्रोटीन, लैक ऑफ प्रोटीन और लैक ऑफ कार्बोहाइड्रेट, फैट के बारे में नहीं पूछा था, दो पूछा था तो दोनों के बारे में हम लिखेंगे। नंबर वन हमने उधर लिख लिया, अब उसके बाद हेडिंग डालेंगे नंबर थ्री और यहाँ से लेकर के यहाँ तक लिखेंगे। ओके, तो बच्चों अब मैं वीडियो यहाँ पर रोक रही हूँ, आप वीडियो को पॉज करके इसको राइट डाउन कर लीजिए।
ओके बच्चों, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हमारा, what is balance diet? Balance diet क्या होता है? एक्सप्लेन इट्स इंपॉर्टेंस। और बैलेंस डाइट लेने से क्या इसका महत्व है, लेने से क्या क्या फायदे होंगे। ठीक है बच्चों, चलिए आंसर की तरफ बढ़ते हैं। देखिए बच्चों, हम बैलेंस डाइट हेडिंग डालेंगे और यहाँ से लिखना शुरू करेंगे। The diet which contains all the component of the food required by the body in adequate quantity is called a balance diet. समझ लीजिए इसको, बैलेंस डाइट क्या होता है? वह खाना, ठीक है ना, आपने जो खाना लिया है, जो फूड लिया है, जो मील लिया है, वो ऐसा होना चाहिए जिसमें सारी चीज़ें बैलेंस रहें, ठीक है ना। बैलेंस का मतलब हर एक चीज़ पहली बात की प्रेजेंट रहे, है ना। उस खाने में अगर आपने, आप उसमें अगर अटेंडेंस लगाते हैं, आप बोलेंगे प्रोटीन, बोलेगा present, fat present, carbohydrate present, vitamins present, minerals present, roughage present, उसके बाद पानी तो लेंगे ही है। तो ये जो डाइट होती है ना बच्चों, जिसमें सब प्रेजेंट है, उनको हम बोलेंगे बैलेंस डाइट। लेकिन एक बात और साथ में का, उसमें का ऐड करना है कि आप प्रेजेंट हैं, ठीक है, लेकिन क्या आप जितने अमाउंट में होना चाहिए उतने अमाउंट में ही है, या ऐसा है कि कोई ज़्यादा है कोई कम है। प्रोटीन बहुत ज़्यादा हो गया, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट बहुत कम हो गया, ऐसा नहीं चलेगा। हर एक चीज़ एडुकेट क्वांटिटी में होना चाहिए, मतलब हर सबकी एक मात्रा है, है ना, कि प्रोटीन प्रेजेंट और साथ में जितना हमको प्रोटीन चाहिए, है ना, कि प्रोटीन हमको मान लो कि 15 पॉइंट चाहिए, तो क्या 15 पॉइंट प्रोटीन है? यस है, ठीक है ना। सब अगर प्रॉपर अमाउंट में होते हैं, ऐसा आप खाना खाते हैं, ऐसा अगर आप डाइट लेते हैं, उसको हम बोलते हैं बैलेंस डाइट। क्लियर बच्चों? तो ये हो गया हमारा बैलेंस डाइट का डेफिनेशन। पहले यहाँ से यहाँ तक लिख लीजिए, उसके बाद हम देखेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ बैलेंस डाइट। ओके बच्चों, अब हम हेडिंग डालेंगे importance of balance diet. Balance diet की क्या इंपॉर्टेंस है, इसका महत्व क्या है, लेना क्यों जरूरी है? क्योंकि बैलेंस डाइट जो होता है, अब balance diet is important because your organ and tissues, हमारे बॉडी के जो ऑर्गन्स होते हैं, जैसे हमारा हार्ट है, हमारा लंग्स है, हमारे मसल्स हैं, हमारा लीवर है, हमारी किडनी है, सबको चाहिए, हर ऑर्गन्स को, हर टिश्यू को प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स चाहिए। वो कहते हैं हमको ये ये चीज़ें चाहिए, हमको अगर ठीक ढंग से काम करना है तो, ठीक है। तो अगर वो उनको वर्क इफेक्टिवली, अच्छा काम उनका, आपको लीवर का काम अगर आपको बेस्ट देखना है तो पहले उसको बेस्ट चीज़ें दीजिए जो वो मांग रहा है। ओके, तो हर एक चीज़ आप चाहते हैं किडनी को अच्छा काम करना है तो किडनी को जितना पानी चाहिए वो दीजिए बॉडी को, ठीक है। बॉडी को आपने पानी दिया, वाटर सप्लाई किया, उसने पानी पिया किडनी ने, मतलब किडनी के पास भी वाटर गया ब्लड के थ्रू, ठीक है ना, वो अच्छा काम कर सकता है। जो लीवर कह रहा है खाने के लिए वो खाओ, ठीक है, जो किडनी कह रहा है वो पियो, ठीक है। हमारे बॉडी के पार्ट्स, हमारा हार्ट जो कहता है कि ये खाओ और ये मत खाओ, तो जो कह रहे हैं ना वो चीज़ अगर हम खाते हैं तो ये सारे ऑर्गन बहुत अच्छी तरीके से काम करते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमको बैलेंस डाइट लेना ज़रूरी होता है। अब विदाउट गुड न्यूट्रिशन, अगर आपने गुड न्यूट्रिशन नहीं लिया, your body is more prone to disease, बहुत सारी बीमारियां, इन्फेक्शंस ये हो जाते हैं, बॉडी का परफॉर्मेंस आपको पुअर दिखेगा। कहेंगे वो हो लीवर कमज़ोर हो गया है। अरे लीवर कमज़ोर तो हुआ, लेकिन लीवर को कमज़ोर किसने किया? हमारे डाइट ने किया। हम बहुत ज़्यादा ऑयली खाएंगे, ये सब बाहर की चीज़ें बहुत ज़्यादा खाएंगे, बहुत हमको पसंद है ना कि बाहर का हमने हॉट डॉग खा लिया, पिज़्ज़ा खा लिया, चाउमीन खा लिया, बर्गर खा लिया, खूब खा रहे हैं। तो भाई ये चीज़ खाना जो आप डाल रहे हो ना बॉडी में, तो आपके टंग्स को पसंद है, आपको पसंद है, आपको उसका टेस्ट पसंद है, लेकिन आपके लीवर को वो खाना बिल्कुल पसंद नहीं है। आप उसको जब बेकार खाना दोगे तो उसका परफॉर्मेंस अच्छा कैसे होगा? उसका परफॉर्मेंस क्या हो जाएगा? पुअर परफॉर्मेंस हो जाएगा। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारी बॉडी का डेवलपमेंट अच्छा हो, अच्छी तरीके से बॉडी के हर एक ऑर्गन्स काम करें, तो उसके लिए हमको बैलेंस डाइट लेना पड़ेगा। और मान लो कि खाने में अगर किसी एक विटामिन की कमी हो जाती है, तब आप देखो कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। अगर विटामिन ए की केवल कमी हो गई तो नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है, रात में हमको रतौंधी दिखाई नहीं देता, ठीक है। उसके बाद विटामिन बी की कमी हो जाती है तो हमको berry berry disease, vitamin C की कमी हो गई हमको स्कर्वी डिजीज, विटामिन डी की कमी होगी तो सूखा रोग, रिकेट्स, है ना, A B C D E की कमी हो जाएगी तो बॉडी जो होता है वो स्टराइजेशन होता है, A B C D E और के होता है। विटामिन के की कमी हो गई तो हमारी बॉडी में ब्लड क्लॉटिंग नहीं हो पाएगा। अगर आयरन की कमी हो गई एनीमिया हो जाएगा, ब्लड की कमी। कैल्शियम की कमी हो गई तो बॉडी का, अ, जो बोन्स हैं वो ग्रोथ नहीं कर पाएंगे, है ना, स्ट्रांग नहीं हो पाएंगे। आप देख रहे हैं कि एक चीज़ की कमी से कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है बॉडी को। तो खाना हमारा ऐसा होना चाहिए कि हमको, और ये नहीं कि आपको जो एक टाइम खा रहे हैं उसमें ही सब चीज़ आ गया, नहीं, आपके पूरे दिन की बात हो रही है, पूरे दिन जो आपने खाया ना उसमें आपको बैलेंस डाइट मिलना चाहिए। कभी आपको प्रोटीन ज़्यादा मिल गया, कभी कार्बोहाइड्रेट मिल गया, मतलब जितना चाहिए था उतना मिल गया, तो पूरे दिन का अमाउंट काउंट करके आपकी बॉडी में सारी चीज़ें गई, विटामिन गया, है ना, मिनरल्स गया, सब चीज़ें अगर जाती हैं तो इसका मतलब आपने बैलेंस डाइट लिया। ओके बच्चों, तो ये हो गया इंपॉर्टेंस ऑफ बैलेंस डाइट। अब मैं वीडियो को पॉज कर रही हूँ, आप यहाँ से यहाँ तक पहले इसको राइट डाउन कर लीजिए।
ओके बच्चों, तो अभी के लिए इतना ही। अब जो हमारा इसमें बचा है एक दो पॉइंट, उसको मैं देख लूँगी। एक आध क्वेश्चन जो बचा है वो नेक्स्ट वीडियो में करा दूंगी और साथ में हमारा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होगा। ओके, तो बच्चों स्टडी करते रहिएगा। Okay, have nice day.